India first and free music distribution course में आपका स्वागत है। What to do if your songs are uploaded on wrong artist profile, यानी कि अगर आपने अपना सॉन्ग अपलोड किया लेकिन वो सॉन्ग आपके आर्टिस्ट की प्रोफाइल पर अपलोड ना होकर किसी दूसरे बंदे की आर्टिस्ट की प्रोफाइल पर अपलोड हो गया है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि भाई ये एरर आता क्यों है, ये परेशानी आती क्यों है और इसका क्या सॉल्यूशन है। ठीक है, क्या आप अपने उस सॉन्ग को वापस से अपनी आर्टिस्ट प्रोफाइल पर ला पाओगे या फिर जिसकी प्रोफाइल पर वो अपलोड हुआ है आप उसको किस तरीके से एक्सेस कर पाओगे, सब बताऊंगा इस वीडियो में। लेकिन इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर से कर दो, क्योंकि भाई जो हमारा कोर्स है उसका ये 16 चैप्टर यानी कि हमारा यहाँ पर हाफ कोर्स कंप्लीट हो चुका है। और यार कमेंट करके जरूर से बताना अभी तक आपको कौन सी वीडियो सबसे ज्यादा अच्छी लगी। हम बढ़ते हैं इसके रीजन की तरफ कि भाई ऐसा क्यों होता है। देखो ये अधिकतर जब होता है जब आप एक नए आर्टिस्ट होते हो, अपना पहला सॉन्ग अपलोड कर रहे हो या फिर दूसरा तीसरा सॉन्ग अपलोड कर रहे हो, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर को नहीं पता होता कि जो आप वहां पर आर्टिस्ट नेम डाल रहे हो, ठीक है, जैसे कि आपका नाम है सक्षम, मान लो आपका नाम भी सक्षम है, मेरा नाम भी सक्षम है, तो भाई अगर आपने Saksham Tyagi ही नाम डाल दिया और मेरी ऑलरेडी प्रोफाइल क्रिएटेड है प्लेटफॉर्म पर, तो डिस्ट्रीब्यूटर को ये नहीं पता होता कि आप एक नए आर्टिस्ट हो, ठीक है, या फिर पुराने आर्टिस्ट हो। तो वो डिस्ट्रीब्यूटर जो आपने वहां पर आर्टिस्ट अपना नेम दिया है, अगर उस सेम नेम की प्रोफाइल प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल है, क्रिएटेड है, तो वो डिस्ट्रीब्यूटर क्या करेगा, वो उसी प्रोफाइल पर आपके सॉन्ग्स को अपलोड कर देगा। इसलिए आपको डिस्ट्रीब्यूटर को बताना पड़ता है कि भाई एक आप नए आर्टिस्ट हो और आपकी प्रोफाइल जो है वो खुद से नई क्रिएट करनी है डिस्ट्रीब्यूटर को। जब डिस्ट्रीब्यूटर आपकी प्रोफाइल एक नई क्रिएट करेगा और जब वहां पर उस प्रोफाइल पर आपका सॉन्ग अपलोड कर देगा। अब भाई इस परेशानी से बचने के लिए, ठीक है, इस एरर से बचने के लिए आपको करना क्या है। देखो आपने देखा होगा कई सारे सिंगर्स हैं जो कि अपने रियल नेम की बजाय अपना आर्टिस्ट नेम अलग रखते हैं, जैसे कि बादशाह हुआ, ठीक है, हनी सिंह हुआ, रफ्तार हुआ। भाई इनके जो रियल नेम है वो अलग है और जो इनके आर्टिस्ट नेम है यानी कि स्टेज नेम है वो अलग है। वो इसी वजह से है क्योंकि भाई जो प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पर इस तरह की कोई परेशानी क्रिएटेड ना हो। एक यूनिक नेम होता है तो डिस्ट्रीब्यूटर यूनिक नेम की प्रोफाइल एक ही होती है तो उस पर ही आपके सॉन्ग अपलोड कर देता है सारे के सारे, चाहे आप कितने अलग अलग डिस्ट्रीब्यूटर को यूज कर रहे हो। तो भाई इससे परेशानी क्यों होती है और इससे बचने का रीजन क्या है वो मैंने आपको अब बता दिया। अब भाई अगर मान लो आपको नहीं पता था कि ये परेशानी क्यों होती है और इसका क्या सोल्यूशन है, तो अब हम बात करते हैं इसके सोल्यूशन की। ऐसा तो हो गया कि आपका सॉन्ग किसी और की प्रोफाइल पर अपलोड हो गया, अब भाई इसको हमें वापस कैसे लाना है या फिर उस बंदे की प्रोफाइल को हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं। देखो इसका जो लीगल प्रोसीजर है, ठीक है, इसका प्रोसेस जो लीगल है जो आप कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को कॉन्टेक्ट करो, ठीक है, आपने कॉन्टेक्ट किया, आप वहां पर अपनी मतलब क्वेरी रेस करो कि भाई ये हमारी प्रॉब्लम है, हमारा सॉन्ग जो है वो किसी अदर बंदे की प्रोफाइल पर अपलोड हो गया है। उसके बाद में आपको वहां पर अपना करेक्ट मेटा डाटा यानी कि आपके बारे में करेक्ट इन्फॉर्मेशन, ठीक है, आपका जो सॉन्ग है वो कौन सा सॉन्ग है, उसका लिंक, उसका नाम, ये सारी चीजें आपको प्रोवाइड कर देनी है। उसके बाद में आपको वो सॉन्ग जो है वो डिस्ट्रीब्यूटर आपका क्लेम करवा देगा। और अगर ऐसा नहीं होता है तो भाई आपको लेना है लीगल एक्शन डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर। ये होता हो गया भाई लीगल प्रोसीजर। अब भाई मैं बात करता हूँ कि जो मेरा तरीका है, मैं आपको क्या सजेस्ट करूंगा, देखो अगर आपका डिस्ट्रीब्यूटर हेल्प कर देता है इस प्रोसेस के थ्रू तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि तरीका यही है। लेकिन अगर नहीं हेल्प करता है तो भाई सबसे पहला काम करो, अगर जिस बंदे की प्रोफाइल पर वो सॉन्ग जाकर अपलोड हुआ है उसको ही क्लेम कर लो। जब आप उस प्रोफाइल को क्लेम कर लोगे, और क्योंकि आने वाले समय में अगर डिस्ट्रीब्यूटर उसी प्रोफाइल पर आपके सॉन्ग अपलोड करता जाता है तो भाई वो प्रोफाइल आप ही की हो जाएगी, क्योंकि सेम वही नेम है जो आपने अपना आर्टिस्ट नेम डाला था उस सॉन्ग के अंदर, और प्रोफाइल भी उसी नेम से बनी हुई है, तो उस प्रोफाइल को क्लेम कर लो। अब देखो प्रोफाइल किस तरीके से क्लेम की जाती है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है, नहीं देखी तो अभी जाओ प्लेलिस्ट चेक करो, वहां पर आपको वीडियो मिल जाएगी। अलग अलग प्लेटफॉर्म पर आपको अलग अलग प्रोफाइल क्लेम करनी होती है, एक साथ में आपके सारे प्लेटफॉर्म की प्रोफाइल क्लेम नहीं होगी। अब भाई जब आप उसको क्लेम कर लोगे तो भाई वो प्रोफाइल आपकी, अब सॉन्ग चाहे उस प्रोफाइल पर पड़ा रहे या ना रहे, उससे कोई फर्क आपको नहीं पड़ने वाला है। अब हम बात करते हैं अगले तरीके की। भाई देखो अगर आपकी प्रोफाइल वो किसी और बंदे की प्रोफाइल पर जाकर आपका सॉन्ग अपलोड हो गया और वो ऑलरेडी क्लेम्ड भी है, ठीक है, आप उसको क्लेम नहीं कर सकते अगर कोई प्रोफाइल एक बार क्लेम्ड है, तो भाई अब आप क्या करोगे, और डिस्ट्रीब्यूटर भी आपकी नहीं सुन रहा है, तो भाई अब एक काम करो, उस सॉन्ग को जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर से आपने अपलोड किया है उसको वहां से डिलीट करो और उसको दोबारा री अपलोड करो और डिस्ट्रीब्यूटर को मैसेज दे दो अपना मेटा डाटा रियल कि भाई मैं न्यू आर्टिस्ट हूँ, मेरी न्यू प्रोफाइल क्रिएट होनी है हर किसी प्लेटफॉर्म पर। तो डिस्ट्रीब्यूटर आपकी नई प्रोफाइल क्रिएट करेगा और वो सॉन्ग आपका उस प्रोफाइल पर जो नई बनेगी, डिस्ट्रीब्यूटर जो आपकी प्रोफाइल बनाएगा वो वहीं जाकर अपलोड होगा, ना कि जो ऑलरेडी उस नेम से प्रोफाइल बनी हुई है वहां पर जाकर अपलोड होगा। तो भाई ये तरीका था, मैंने आपको बता दिया लीगल प्रोसीजर क्या है, ठीक है। उसके बाद में आपको अगर क्लेम करनी है, क्योंकि उस प्रोफाइल पर एक दो सॉन्ग एक्स्ट्रा अपलोडेड होगा, बाकी सारे सॉन्ग्स आपके वहीं अपलोड करता है डिस्ट्रीब्यूटर, तो भाई इसको सिंपली क्लेम कर लो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि आने वाले सॉन्ग्स भी आपके डिस्ट्रीब्यूटर उसी प्रोफाइल पर अपलोड करेगा अगर करता है तो, या फिर भाई आप अपने सॉन्ग्स को री अपलोड करो डिलीट कर कर। तो भाई ये था पूरा प्रोसेस। I hope you आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर से कर दो। तो भाई इस वीडियो हमने यही सीखा कि अगर हमारा सॉन्ग किसी दूसरे बंदे की प्रोफाइल पर अपलोड हो जाता है तो वो क्यों होता है, उसका क्या रीजन है, ठीक है, और इसका क्या प्रोसीजर होता है अपने सॉन्ग्स को वापस लाने का अपनी प्रोफाइल पर। तो यहाँ पर भाई हमारी अगली वीडियो होने वाली है कि how to enable your songs caller tune, यानी कि जो आपका सॉन्ग है उसकी कॉलर ट्यून कैसे इनेबल होगी जिससे कि कोई भी बंदा उस सॉन्ग की कॉलर ट्यून अपने नंबर पर इनेबल कर सके। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही था। जय हिंद और वंदे मातरम।